आएए देखते हैं इन्वेस्टर को किस में ज्यादा कमाने को मिला ये शेर में या निफ्टी पिफ्टी इंडेक्स में 1.1.2014 को शेर प्राइस थी और इंडेक्स था 6 साल बाद शेर प्राइस थी और इंडेक्स था अगर हमें निफ्टी के मुकाबले बहुत ज्यादा कमाई करनी है तो हमारे स्टोक में चार बाते होनी चाहिए 1. लंबी यूदी में शेर प्राइस बढ़ती रहनी चाहिए 2. जब मार्केट में बड़ी गिरावट आती है तो हमारा स्टोक ज्यादा नहीं गिरना चाहिए निफ्टी के मुकाबले 3. जैसे ही मार्केट रिकवर होती है हमारा स्टोक तेजी से रिकवर भी करना चाहिए निफ्टी के मुकाबले चार, हमारा Share अपने Sector का Top Share होना चाहिए इस वीडियो में हम देखेंगे की हमारा Share Nifty से better है या नहीं यानि की पहले 3 Points इस वीडियो में देखे जाएंगे अगर आपको Sector का Top Share चुनना है तो उस वीडियो की Link description में दी गई है 1-1-2014 को 1 लाग रुपए इस शेर में इन्वेस्ट किये 6 साल बाद 1-1-1-2-20 को इस शेर में इन्वेस्ट किये हुए 1 लाग रुपए हो गए March में इस इन्वेस्टमेंट की value हो गई और Current Share Investment की value है 1-1-2014 के दिन एक लाग रुपे निफ्टी 50 शेर्स में इन्वेस्ट किये 6 साल बाद 1-1-2020 के दिन निफ्टी 50 में इन्वेस्ट किये हुए एक लाग रुपे हो गए मार्च 2020 में इस इन्वेस्टमन की वेल्यू हो गई और current Nifty 50 investment की value है Nifty में appreciation ज़्यादा हुआ है इसलिए first point Nifty ने जीत लिया है Second point Nifty ने जीता Third point Share ने जीता आधी match में किसने ज़्यादा रंग बनाए ये important है लेकिन match complete होने पर क्या scoreboard है ये सबसे ज़्यादा important है overall share जीता चार्ट में देखते हैं एक मिनिट के लिए हमें ये भी सोचना चाहिए कि ये share और Nifty का index जैसे पिछले साथ सालों में चले है वैसे ही अगर अगले साथ सालों तक चले तो उनकी value कहां पहुँचेगी ये ही एक लाख रुपे की अगर हमने 8% इंट्रेस से fix deposit की होती तो आज उसकी value हो गई होती FD के 8% के मुकाबले Nifty ने कितने percentage का return दिया ये share ने कितने percentage का return दिया स्टोक मार्केट में अगर return ज्यादा है तो risk भी ज्यादा है ये आकड़े देखकर अगर किसी को विचार आए कि मैं bank FD तोड़कर share खरीद लूँ तो उसके लिए ये है अगला चार्ट जो 1-1 2020 से 31st मार्च 2020 का है ये comparison है 1st January 2020 से आज तक की यहां पर share मजबूत रहा ये comparison है 1st October 2020 से आज तक की यहां पर share मजबूत रहा ये comparison है 1st December 2020 से आज तक की यहां पर share मजबूत रहा तैंक यू